तो चलिए सीधे आपको दिली लेकर चाते हैं जहार विंद केज जिवाल क्या कुछ कह रहे सुनिए प्रश्न है जनता के मन में उन प्रश्नों के जवाब मैंने एक पत्र के रूप में बनाई हैं जनता के नाम मैंने एक पत्र बनाया है और इस पत्र को लेके 29 अक्टूबर तक अब हमारे कारेकर्टा घर घर जाएंगे और जनता को ये पत्र, मेरी तरफ से ये पत्र देके आएंगे ताकि जनता को पता चल सके, उनके मंद में जो प्रशन है उनको अपने प्रशनों के जवाब मिल सके मैं ये पत्र आपके सामने पढ़के सुनाता हूँ फिर बात करेंगे मेरे प्रिय दिल्ली वासी इन लोगों ने मुझे पांच महीने जेल में रखा इन्होंने मुझे गिरफतार क्यूं किया आपको असली कारण पता चलेगा तो आपके होश उड़ जाएंगे ये तो सब जानते हैं कि मैंने कोई भरष्टाचार नहीं किया केजरिवाल भरष्टाचार करी नहीं सकता फिर इन्होंने मुझे गिरफतार क्यूं किया क्यूंकि दिल्ली में जो मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ दिल्ली में जो मैं आपको सुविधाएं दे रहा हूँ वो काम रोकने के लिए और वो सुविधाएं बंद करने के लिए इन्होंने मुझे गिरफतार किया ये दिल्ली के काम क्यों रोकना चाहते हैं मैंने दिल्ली में वो काम कर दिये जो आज तक देश में कभी नहीं हुए इनकी 22 राज्यों में सरकारे हैं वहाँ ये लोग दिल्ली वाले काम नहीं कर पा रहे वहाँ जनता से अब जनता ने वहाँ इन लोगों से अब पूछना चालू कर दिया कि वही दिल्ली वाले काम उन राज्यों में क्यों नहीं हो रहे जैसे इनकी गुजरात में सरकार है, यूपी में सरकार है, उत्राखंड में सरकार है, राज़त्तान में सरकार है, छटिल्गड में सरकार है, मद्यपर्देश में वहाँ लोगों ने इनसे पूछना चालू कर दिया वही दिल्ली और पंजाब में अगर बिजली फ्री है तो हमारी बिजली फ्री क्यों नहीं है वहाँ लोगों ने इनसे पूछना चालू कर दिया वही दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है तो हमारे हैं पावर कट क्यों लग रहे हैं वहाँ जनता ने इनसे पूछना चालू कर दिया वही दिल्ली में सब को इतना बंद कर दी मैं शुगर का मरीज हूँ और पिछले दस साल से मेरे को रोज चार बार इंसुलिन के इंजेक्शन लगते है इन्होंने जेल में मेरे इंजेक्शन बंद कर दिये इससे मेरी किड़नी खराब हो सकती थी मेरी मौत भी हो सकती थी इनके इतने शडिंतर के बाद भी भगवान की कृपा है आप सब का अशिर्वाद है समविधान की ताकत है और सुप्रीम कोट का न्याए है कि आज मैं जेल से बाहर आगया और आप लोगों के बीच में हूँ जब मैं जेल में था तो मेरे पीछे से इन्होंने दिल्ली के कई काम रोक दिए में को जेल से बाहर आने के बाद अब पता चल रहा है इन्होंने कई काम रोक दिए जैसे तूटी हुई सडकों की मरमत नहीं होने दी सीवर की सफाई रोक दी जगे जगे पानी की सप्लाई खराब कर दी इन्होंने अस्पतालों में दवाईयों की बंद कर दी अस्पतालों में टेस्ट बंद कर दी लेकिन जेल से निकलते ही मैंने धड़ा-धड सारे काम करवाने शुरू कर दिये हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं अब शुरू काम दीरे-दीरे सारे तो इस शड्यंत्र में भी ये लोग सफल नहीं हुए जैसे जेल से छूटते ही मैंने दिल्ली की टूटी सड़कों का युद्स तर पे रिपेर शुरू करा दिया और बाकी सारे भी जितने रुखेवे काम है वो भी शुरू हो रहे हैं दवाईयां भी अब शुरू हो जाएंगे टेस्ट भी शुरू हो जाएंगे सारे काम अब धीरे-धीरे शुरू हो रहे हैं अब इन्होंने प्लान एक और बनाया इन्होंने प्लान बनाया किसी भी तरह से दिल्ली की सक्ता हासिल करो दिल्ली की सक सकता किसलीए हासिल करो काम कराने के लिय nen 입니다 दिली में जो 10 साल में काम हैं उनką रोकने के लिए ताकि गुजरात की जनता इंसे न पूचछ इनृप्रदेश की जनता इंसे न पूचहँ इस इन है किसी भी तरह से दिल्ली की सकता हासिल करके दिल्ली के काम बंद करो अब बात आपके हाथ में है अगर आपने इनको आने वाले दिनों में दिल्ली में चुनाव वोट दे के जिता दिये तो ये दिल्ली के सारे काम रोक देंगे सबसे पहले ये दिल्ली की फ्री बिजली बंद करेंगे क्योंकि और कहीं नहीं दे रहे तो इनकी मनशाय ये नहीं है कि दिल्ली में सीख के गुजरात में फ्री बिजली देंगे ये दिल्ली की फ्री बिजली बंद करेंगे ताकि गुजरात वाली जंता इनसे पूछना बंद कर दे वही दिल्ली में तो मिल रही है हमको क्यों नहीं तो सबसे पहला काम ये करेंगे कि दिल्ली की फ्री बिजली बंद की जाएगी, दूसरा काम पहले 2014 से पहले, याद करो 2015 से पहले जब हमारी सरकार आई थी, मिरको याद है जुलाई का आज भी महीना याद है, जून जुलाई 2014, आठाट घंटे के पावर कट लगते थे, सारी जात इन्वर्टर डिस्चार्ज हो जाता था, जनेरेटर का डीजल खतम हो जाता था, आठाट घंटे के पाथ, आज 24 घंटे बिजली मिल रही है, डीजल की जनेरेटर की दुकाने बंद हो गई दिल्ली के अंदर, तो अगर आपने इनको दुबारा वोट दे दिया, यूप जनेरेटर की में हैं, तो दिल्ली की जनता सोच ले, अगर इनको वोट दे दिया, तो दस-दस घंटे के पावर कट फिर दिल्ली में लगने चालो हो जाएँगा, बड़ी मुश्किल से हम सब लोगों ने मिलके दिल्ली को संभाला है, दिल्ली के सरकारी स्कूलों और सरकारी स्कूलों को बरबाद कर दिया जाएगा, क्योंकि बाकी किसी भी इनके बाइस राज्यों में सरकारी स्कूल ठीक नहीं है, बाकी इनके किसी भी बाइस राज्यों में सरकारी स्कूल ठीक नहीं है, तो ये दिल्ली के स्कूलों को बरबाद करेंगे, दिल्ली के स्कूलों को ब मैलाओं का बसों में फ्री सफर बंद कर दिया जाएगा बुजुर्गों के लिए तीर थ्यात्रा बंद कर दी जाएगी और दिल्ली के अंदर एक फरिष्टे योजना है उस योजना में अगर दिल्ली में किसी का एक्सिडेंट हो जाए तो उसका पूरा इलाज अंत तक दिल्ली सरकार फ्री में कराती है चाहिए आप किसी भी बड़े से बड़े अपोलो में, मैक्स में, फोटिस में किसी भी बड़े अस्पताल में चले जाओ दिल्ली सरकार फ्री में इलाज कराती है इन्होंने बीच में वो सकीम भी कई महीनों के लिए बंद कर देती जिन 22 राज्यों में इनकी सरकारे हैं वहान लंबे लंबे पावर कट लगते हैं बिजली पानी बहुत महंगे हैं सरकारी स्कूल और एस्पताल टूटे पड़े हैं जनता में तरही तरही मची पड़ी है, ये लोग वोई हाल दिल्ली का कर देंगे, ये पर्चा लेके जब जाओगे, मेरी चिठी लेके जाओगे, आपको दिल्ली की जनता को समझाना पड़ेगा, गलत तो नहीं कह रहा है, बाई साब कुछ भी गलत कह रहा हूं तो बता देना मैं जेल गया, केवल आपके लिए, अगर मैं दिल्ली में आपके लिए ये सब काम ना करता, अगर मैं दिल्ली में आपको ये सुविदाए ना देता, तो फिर ये मिर को जेल नहीं बेचते, गलत तो नहीं कह रहा है, अगर मनी सिसोधिया आपके बच्चों के लिए अच्छ स्कूल ना बनाता तो अगर सतिंदर जैन आपके लिए महला क्लिनिक नहीं बनाता अच्छे हमारी पूरी जिंदगी देश और समाज के लिए समर्पित है लेकिन पिछले दस वर्षों में कड़ी महनत और पूरी मांदारी से हमने आपके साथ मिलके जो काम की हैं, वो काम बंद नहीं होने चाहिए ये मेरी चिंता है, मेरी चिंता ये नहीं हैं कि हम जेल गए और भी जेल देश के लिए जेल जाना पड़ेगा जाएंगे लेकिन मेरी ये चिंता है दिल्ली के तीन करोड़ दो करोड़ लोगों के साथ मिल के पिछले दस साल में हमने जो दिल्ली को सुधारा है, स्कूल सुधारे हैं पताल सुधारे हैं लोगों की जिन्दगी सुधारी है वो काम बंद नहीं होने चाहिए हैं दिल्ली के कामों को और आपको मिल रही सुविधाओं को अब केवल आप अपने वोट की ताकत से बचा सकते हो मुझे भरोसा है कि हम सब मिलके बीजेपी के काम रोकने के हर शड्यंतर को आगामी विधानसभा चुनाओं में वोट की ताकत से हराएंगे मुझे विश्वास है कि दिल्ली में सभी कामों को जारी रखने के लिए आप आम आदमी पार्टी के सरकार फिर बनाएंगे और आपके वोट के समर्थन से मैं फिर से मुझे मंतरी की जिम्मेदारी संभालूँगा और पहले की तरह आपके सारे काम करवाऊंगा यह चिठी लेके अपने को घर घर जाना है यही जन संपर का भ्यान है जिसको आज से शुरू कर रहे हैं एक एक कारेकरता को मेरे लिए नहीं करना अपनी दिल्ली बचाने के लिए करना है और दिल्ली ने पूरे देश को एक उमीद दी है यह जो काम हमने की हैं अस्पतालों के, स्कूलों के, बिजली के, पानी के, सडकों के, तीर्थ यात्रा के, महिलाओं की यात्रा के, फरिष्टे स्कीम यह काम किसी ने सोचा ही नहीं था, किसी पार्टी ने किया ही नहीं था और ना इनके करने की मन्शा है ये काम रुकने नहीं चाहिए तो जो जो लोग देश के लिए सोचते हैं दिल्ली के लिए सोचते हैं वो सारे इसमें लगेंगे इसलिए नहीं लगेंगे कि मैंने कहा है इसलिए लगेंगे कि अपनी दिल्ली की और अपने देश की चिंता है